नमस्कार, Prabhasakshi के खास चुनावी कार्यक्रम Kaun Banega Gujaratna Sardar में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अंकित सिंह। गुजरात में आज भी चुनावी सरगर्मियां काफी तेज रहीं। गुजरात में विभिन्न राजनीतिक दलों की ओर से आज जमकर प्रचार किया गया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह, दिल्ली के मुख्यमंत्री और आम आदमी पार्टी के राष्ट्रीय संयोजक अरविंद केजरीवाल, कांग्रेस के अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे और वरिष्ठ नेता अशोक गहलोत भी आज गुजरात में मौजूद रहे। गुजरात में आज भाजपा को तब बड़ा झटका लगा जब उसके वरिष्ठ नेता रहे जयनारायण व्यास ने कांग्रेस का दामन थाम लिया। इसके अलावा आज अरविंद केजरीवाल ने दावा किया कि आम आदमी पार्टी के मुख्यमंत्री उम्मीदवार इसुदान गढ़वी और गुजरात में आप प्रमुख गोपाल इटालिया अपनी अपनी सीटों से जीत रहे हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज गुजरात में अलग अलग रैलियों को संबोधित किया। इस दौरान उन्होंने कहा कि हमारा मंत्र शांति, एकता और सद्भावना है तथा आज गुजरात की प्रगति हमारी एकता पर आधारित है। गुजरात का गांव हो या शहर, एकता का माहौल आज गुजरात की फितरत बन गया है। उन्होंने कहा कि हमारे कच्छ ने 2002 में ही तय किया मोदी के नेतृत्व में चलने का और मोदी ने तय किया यह कच्छ पहले से कहीं ज़्यादा शान और उसमें शान के साथ खड़ा हो गया है। गुजरात के सावली में एक चुनावी जनसभा को संबोधित करते हुए केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने साफ तौर पर कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में देश सुरक्षित है। इसके साथ ही उन्होंने कांग्रेस पर भी तंज कसा। अमित शाह ने कहा कि कांग्रेस के शासन में हमारे जवानों के सिर काट लिए जाते थे, लेकिन अब ऐसा नहीं है क्योंकि देश में नरेंद्र मोदी के नेतृत्व वाली मजबूत सरकार है। उन्होंने साफ तौर पर कहा कि अब अगर पाकिस्तान कुछ करता है तो उसे घर में घुसकर एयर स्ट्राइक से जवाब दिया जाता है। गुजरात सरकार के पूर्व मंत्री जयनारायण व्यास सोमवार को कांग्रेस में शामिल हो गए। व्यास ने इसी महीने की शुरुआत में भाजपा से इस्तीफा दे दिया था। कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे की मौजूदगी में व्यास अहमदाबाद में पार्टी में शामिल हुए। इस दौरान राजस्थान के मुख्यमंत्री और कांग्रेस के वरिष्ठ नेता अशोक गहलोत भी मौजूद रहे। व्यास ने मीडिया को बताया कि कहीं ना कहीं वह भाजपा को छोड़कर काफ़ी दुखी हैं। उन्होंने कहा कि जिस घर में बत्तीस साल से वे रह रहे हैं उसे छोड़कर जाने का दुख होता है, लेकिन मैंने देखा है कि वहाँ एक बड़ा बरगद का पेड़ फैला हुआ है और आप लोग जानते हैं कि बरगद के पेड़ के नीचे कुछ भी नहीं उगता है। कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने सोमवार को कहा कि उनकी पार्टी ने आतंकवाद का मुकाबला करते हुए अपने दो प्रधानमंत्रियों को खोया है। उन्होंने ये सवाल भी किया कि क्या भाजपा के संबंधित कोई नेता देश की आज़ादी की लड़ाई में शामिल हुआ था। इसे एक दिन पहले ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कांग्रेस पर आतंकवाद को लेकर वोट बैंक की राजनीति करने का आरोप लगाया था। उसी के पलटवार में खड़गे ने ये दावा किया है। भारतीय जनता पार्टी को गुजरात विधानसभा चुनाव में कच्छ जिले में अपना विजयी अभियान बरकरार रखने का भरोसा है, जबकि कांग्रेस ग्रामीण इलाकों में बड़ी खामोशी के साथ अभियान चला रही है। आम आदमी पार्टी के आने से इस बार गुजरात में त्रिकोणीय मुकाबला दिखाई दे रहा है।
अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। साथ ही नीचे दिए बेल आइकन को जरूर दबाएं ताकि हर अपडेट आप तक पहुंच सके।